नमस्कार, मैं हूँ सृष्टि। The Wire Bulletin में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। लोकसभा चुनाव के मतों की गिनती और नतीजों के दो दिन पहले ईवीएम को लेकर खबरें जो हैं वो काफी सुर्खियों में हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब और हरियाणा से विपक्षी दलों ने Electronic Voting Machine यानी कि ईवीएम की सुरक्षा में सेंध लगाए जाने की शिकायतें की हैं। हालाँकि चुनाव आयोग ने इन्हें बेसलेस बताया है, आधारहीन बताया है। बहुत सारे वीडियो क्लिप्स भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, प्रसारित हो रहे हैं। एक वीडियो क्लिप जो है उत्तर प्रदेश के चंदौली की बताई जाती है। इस वीडियो क्लिप में कुछ ईवीएम एक कमरे में उतारी जा रही हैं जो कि मतगणना के लिए निर्धारित कमरे जैसा लग रहा है। समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उन्होंने विरोध के उनके विरोध के बाद जो जिला प्रशासन है उसकी ओर से कहा गया कि ये ईवीएम जो है वो मतदान केंद्रों पर सुरक्षित रखी गई थी और जो अब लाई गई हैं। उत्तर प्रदेश के ग़ाज़ीपुर में अगर आप देखें तो बहुजन समाज पार्टी के जो उम्मीदवार अफजल अंसारी और उनके समर्थक उस कमरे के बाहर धरने पर बैठ गए जहाँ ईवीएम रखी गई है। अंसारी का आरोप था कि कुछ इस कमरे में कुछ मशीनें जो हैं वो एक निजी वाहन से बाहर ले जाने की कोशिश की गई है। बहरहाल जो प्रशासन है उसने इन आरोपों को वहां भी खारिज किया है। प्रदेश के डुमरियागंज में अगर आप देखें तो सपा बसपा के कार्यकर्ताओं ने ईवीएम से भरा एक मिनी ट्रक भी पकड़ा है। ये मशीनें भी कथित तौर पर कहीं ले जाई जा रही थी। विरोध के बाद ये मशीनें स्ट्रांग रूम में वापस भेज दी गई। उत्तर प्रदेश के झांसी, मऊ, मिर्जापुर के अलावा बिहार में भी जो मुख्य विपक्षी पार्टी है यानी कि राष्ट्रीय जनता दल, उसने आरोप लगाया है कि महाराजगंज और सारण में जो ईवीएम है वो संदिग्ध तरीके से लाए ले जाने के मामले जो हैं वो सामने आए हैं। पंजाब और हरियाणा से भी कुछ शिकायतें मिल रही हैं। बहरहाल चुनाव आयोग ने इन सारी ही शिकायतों को, आरोपों को निराधार बताया है। कहा है कि सभी ईवीएम और वीवीपैट पॉलिटिकल पार्टीज के जो भी कैंडिडेट्स थे उनके सामने सील गई सील की गई हैं और इस पूरे प्रोसेस की वीडियोग्राफी भी कराई गई है और इनकी सुरक्षा में संदेह की कोई भी गुंजाइश नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट ने ईवीएम और वीवीपैट पर्चियों के 100% मिलान की जो मांग करने वाली याचिका है उसे खारिज कर दिया है। टेक फॉर ऑल नाम की एक टेक्नोक्रेटो के समूह ने इस याचिका को फाइल किया था और कहा था कि ईवीएम जो है वो विश्वसनीय नहीं है, इसकी टैंपरिंग की जा सकती है। उन्होंने ये भी मांग की कि एक स्थायी समाधान के रूप में ईवीएम की जगह ऑप्टिकल बैलेट स्कैन मशीन के जरिए वोटिंग की जानी चाहिए। अब पिटिशनर्स ने ये भी मांग की है कि जहां तक मौजूदा लोकसभा चुनाव का सवाल है तो इसके लिए सभी ईवीएम और वीवीपैट का सत्यापन किया जाना चाहिए, मिलान किया जाना चाहिए, यानी कि ईवीएम के जरिए पड़े सभी वोटों और सभी वीवीपैट पर्चियों का मिलान किया जाए। हालाँकि जस्टिस अरुण मिश्रा और जस्टिस एम आर शाह की जो बेंच है उसने इस याचिका को खारिज कर दिया है। बता दें आपको, सुप्रीम कोर्ट ने बीते 8 अप्रैल को चुनाव आयोग को आदेश दिया कि वो मतगणना के समय किसी भी विधानसभा क्षेत्र के किन्हीं पाँच मतदान केंद्रों के ईवीएम और वीवीपैट का मिलान करे। कोर्ट का ये आदेश तब आया जब 21 पॉलिटिकल पार्टीज द्वारा दायर की गई एक पीआईएल पर आया है ये आदेश, जिसमें ये मांग की गई थी कि जब मतगणना हो, काउंटिंग हो, उस समय एक विधानसभा क्षेत्र के किसी 50 परसेंट यानी कि 50 फीसदी ईवीएम और वीवीपैट का मिलान किया जाना चाहिए। इससे पहले हर विधानसभा में, हर एक विधानसभा क्षेत्र में किसी भी बूथ पर, एक बूथ पर अगर आप देखें तो ईवीएम और वीवीपैट का मिलान किया जाता था, सिर्फ एक बूथ पर, लेकिन अब पाँच की बात कही गई है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले से असंतुष्ट होकर 21 पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं ने पुनर्विचार दायर किया था और हालाँकि कोर्ट ने इस याचिका को भी खारिज कर दिया। वहीं कुछ दिन पहले जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं अरुणा रॉय, जयती घोष, जस्टिस एपी शाह, संजय पारेख, इन लोगों ने एक स्टेटमेंट जारी किया था और 2019 के लोकसभा चुनाव के लिए सभी वीवीपैट पर्चियों की गिनती की भी मांग की है। ये जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं उन्होंने ये सिफारिश की है कि वीवीपैट की पर्चियों को बैलेट पेपर के रूप में माना जाए और हर एक मतदाता पर्ची की गिनती की जाए। और ये जो सिविल सोसाइटी के सदस्य हैं उनका कहना है कि मशीनों में हेरफेर और खराबी के बारे में उठाई जाने वाली जो शंकाएँ हैं, जो शक हैं, उनको खत्म करने के लिए सभी मतपत्रों को गिना जाना चाहिए। अब ईवीएम की जो आवाजाही और जो कथित छेड़छाड़ है, इन खबरों के बीच जो पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी हैं उन्होंने भी चुनाव आयोग से उसकी एक तरह से ऑर्गेनाइजेशनल जो उसकी विश्वसनीयता है उसको सुनिश्चित करने की अपील की है। ट्विटर पर उन्होंने अपने बयान पे कहा कि वे ईवीएम की सुरक्षा को लेकर जो खबरें आ रही हैं उसको लेकर चिंतित चिंतित हैं। उन्होंने ये भी कहा कि चुनाव आयोग की कस्टडी में जो भी ईवीएम्स हैं उनकी सुरक्षा आयोग की जिम्मेदारी है। लोकतंत्र को चुनौती देने वाली अटकलों के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। जनता का फैसला सबसे ऊपर है, इसे लेकर रत्ती भर भी संदेह नहीं होना चाहिए। प्रणब मुखर्जी ने यह भी लिखा कि वे देश के संस्थानों पर विश्वास करते हैं और मानते हैं कि संस्थान कैसे काम करते हैं। ये फैसला वहां काम करने वालों का ही होता है। इस मामले में संस्थागत विश्वसनीयता को सुनिश्चित करने की जो जिम्मेदारी है वो आयोग पर है और उन्हें ऐसा करना चाहिए कि इस तरह की जो सारी अटकलें हैं उन पर विराम लगे। बहरहाल ईवीएम और वीवीपैट पर्चियों के मिलान और सत्यापन पर बहुत से सवाल उठ रहे हैं। इसीलिए The Wire के लिए आज राजेंद्रन नारायण और निखिल डे ने भी एक लेख लिखा है और जो कुछ ऐसे ही सवाल उठाता है कि क्या एक या फिर रैंडमली चूजन जो पाँच सैंपल्स हैं उनका मिलान, उन ईवीएम और वीवीपैट का जो मिलान है वो वेरीफाई करेगा, क्या वो गारंटी देगा कि बाकी सारे सही हैं? इसके कुछ फैक्चुअल भी बातें इस पर रखी गई हैं। अगर एक तरह से देखें, इस पूरे प्रोसेस को समझने की कोशिश करें तो जो भारत में वोटर्स हैं वो ईवीएम पर एक बटन दबाकर अपना कैंडिडेट चुनते हैं। ईवीएम यानी कि एक ब्लैक बॉक्स, इसके इसलिए मतदाताओं के लिए ये सत्यापित करना एक तरह से बिल्कुल पॉसिबल नहीं है कि जो उनके वोट हैं वो सही दर्ज किए भी जा रहे हैं या नहीं।
भारत में हर ईवीएम से वीवीपैट जुड़ा होता है, प्रतियो जो भी वोट डाले जाते हैं उसके बाद वो वेरीफाई करता है। वीवीपैट सभी मतदान केंद्रों पर एक तरह से वोटर्स का कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए एक मैकेनिज्म के रूप में उपलब्ध तो कराया गया है। और वीवीपैट पर्ची बॉक्स में डाले जाने से पहले, छोड़े जाने से पहले सात सेकंड के लिए एक छोटी सी खिड़की के जरिए जो वोटर है उसको दिखाई जाती है, ताकि वो उस बात की पुष्टि कर सके कि ईवीएम पर जो उसने उम्मीदवार चुना है वो वही है जो वीवीपैट पर्ची पर दिखाई दे रहा है। पर अब सवाल ये उठता है कि ये पुष्टि की गई पर्ची नहीं, बल्कि ये जो ब्लैक बॉक्स ईवीएम है उससे वोटों की गिनती की जा रही है। तो एक सवाल तो इस पे ये उठता है। बाकी चीज़ अगर आप देखें तो वीवीपैट पर्ची के सभी या फिर और अधिक वीवीपैट पर्चियों की गिनती की जो मांग है उसे बार-बार खारिज कर दिया गया है। कहा जा रहा है कि हर भी, हर किसी निर्वाचन क्षेत्र के जो पाँच बूथ हैं उनके वीवीपैट पर्ची की गिनती एक तरह से जो सुरक्षा है यानी कि वेरिफिकेशन है उसके लिए काफ़ी है। अब सवाल उठाया जा रहा है कि हमें ये जानना होगा कि पाँच में से अगर एक भी सैंपल में अंतर पाया जाता है, अगर एक भी उस मिलान में डिफरेंस होता है तो क्या होगा। लगभग हर पार्टी, खासतौर पे जब वो विपक्ष में रहती है, और बहुत सारे सिविल सोसाइटी के लोग भी हैं जो ईवीएम पे एक तरह से अविश्वास व्यक्त करते हैं, उस पर सवाल उठा रहे हैं। चुनाव आयोग ने मशीनों को बनवाया भी, उसको बनवाने की पूरा एफर्ट किया, पर्चियां छपवाने का जो पूरा प्रोसेस है वो भी किया, लेकिन एक सरप्राइजिंगली अगर आप देखें तो हर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ एक रैंडमली चूजन जो सैंपल पोलिंग बूथ है उसकी गिनती करने का फैसला किया। किसी भी सैंपल बूथ में ईवीएम काउंट और वीवीपैट स्लिप के बीच कोई भी अगर डिफरेंस होगा, विसंगति होगी, उस मामले में ना तो चुनाव आयोग के कोई स्पष्ट नियम है, ना ही कोई सख्त प्रोटोकॉल है। फरवरी 2019 में अगर आप देखें तो इक्कीस जो विपक्षी दल हैं उन्होंने वीवीपैट पर्चियों और ईवीएम के 50% जो सत्यापन की मांग की थी, लेकिन चुनाव आयोग ने जवाब दिया कि इस तरह की जो कवायद है उसका सीधा मतलब होगा कि इस पूरी वोट काउंटिंग के लिए लगभग छह दिन लगेंगे। ये मतगणना के लिए एक तरह से अगर आप देखिए तो जो समय चाहिए, जो आवश्यक समय है उसको एक तरह से जानबूझकर एग्जेजरेट किया गया है, बढ़ाया गया प्रतीत होता है। फिर भी अगर ऐसा है भी तो ये सभी पर्चियों की गिनती नहीं करने का कारण नहीं हो सकता, क्योंकि लोकतंत्र में ये एक विशेष, एक बहुत अहम भूमिका रखता है और ख़ास तौर पे जब आपके चुनाव जो हैं वो सात चरणों में कराए जाएँ। अब 22 मार्च को चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट को एक रिपोर्ट सौंपी जिससे random sampling for testing of EVMs via VVPAT slip verification, और इसको एक तरह से Indian Statistical Institutes Committee ISI committee report बताया उस हलफनामे में। अब एक आरटीआई के जवाब में कहा गया है कि इससे ये जो आईएसआई समिति की रिपोर्ट कहना भ्रामक होगा, गलत होगा, क्योंकि आईएसआई के साथ कोई भी इसका रेफरेंस नहीं है, कोई भी संदर्भ नहीं है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि 479 लगभग जो अपने आप से चूज की गई, रैंडमली चूज की गई जो बूथ है वो ईवीएम की निष्पक्षता, उसका सत्यापन के लिए पर्याप्त है।
बट बात इसमें यह है कि जो बेस्ट से बेस्ट स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर होते हैं उनमें भी गलतियां हो सकती हैं, उनमें भी गलतियां होने के चांस हैं, एरर्स के चांस हैं। और एक लॉन्ग रन में अगर आप देखें तो इस आईएसआई की रिपोर्ट के दावे का मतलब ये है कि अगर हम 479 ईवीएम का कई बार नमूना लिया जाता है तो 10,000 में से चौंसठ बार ये बेमेल हो सकता है और साथ में अनडिटेक्टेड भी जा सकता है। और इस चुनाव में लगभग दस लाख पैंतीस हज़ार ईवीएम का उपयोग किया गया है और इसलिए इस मॉडल के अनुसार अगर आप देखें तो चुनाव आयोग जिस तरह से ये जो ऑडिट, तथाकथित ऑडिट है, उसका संचालन कर रहा है, कई अनडिटेक्टेड एरर्स का जो है वो जोखिम है। वोटों की सही गिनती को एक चांस की तरह नहीं छोड़ा जा सकता और इसीलिए वोटों की गिनती के संदर्भ में ये जो स्टैटिस्टिकल अनुमान है या और या फिर एक तरह से सैम्पलिंग का ये जो नमूना है, ये एक विकल्प नहीं होना चाहिए। Right to secret verified vote, right to secret verified ballot अगर आप देखें तो ये एक नागरिक का, एक सिटीजन का फंडामेंटल राइट है, एक मौलिक अधिकार है। और ये जो वेरीफाइड स्लिप जो है और ना कि जो ईवीएम, ओपैक ईवीएम मशीन है उसे मतपत्र के रूप में गिना जाना चाहिए, बल्कि स्लिप को गिना जा, जाना चाहिए, और वरना ये एक तरह से मौलिक अधिकार का हनन होगा। वीवीपैट के 100% से कम कुछ भी अगर गिना जाता है तो वो एक तरह से अनकॉन्स्टिट्यूशनल माना जाना चाहिए। साथ ही में अब आपको बताते हैं कि किस तरह से ये डिसीजन खैर ले लिया जा चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने आज भी याचिका खारिज कर दी, इसके पहले भी सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला दे ही चुका है। तो अब हमें जो परिणाम है, जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं, उन पर भी सोचना होगा। अब जहां पर इस लेख में ये भी बताया गया है कि जहां पर कोई भी मिसमैच डिटेक्ट होता है तो वहां पर सारी स्लिप्स की काउंटिंग होनी चाहिए उस कॉन्स्टिट्यूएंसीज में। 21 जो पार्टीज़ हैं वो जो Elections comission है, चुनाव आयोग से बार बार मिली है इस डिमांड के साथ कि ये जो सैंपल वीवीपैट का काउंट है वो पहले होना चाहिए ईवीएम के काउंट के, और और जहाँ पे अगर कोई भी विसंगति पाई जाती है, डिफरेंस पाया जाता है, तो वहाँ पे फुल वीवीपैट काउंट उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में होना चाहिए जहाँ पे डिफरेंस सैंपल फाउंड किया जाता है। लेकिन अभी भी इन पे जवाब बाकी है। बहरहाल ये थी ईवीएम को लेकर के जो पूरा इस समय खबर चल रही है, क्या-क्या सवाल उठ रहे हैं, किन किन लोगों ने चिंता जताई है और विपक्षी पार्टियों का क्या कहना है। अब अगली खबर की ओर चलते हैं। तो जो आय से अधिक संपत्ति का मामला था, उस मामले में सीबीआई ने समाजवादी पार्टी के जो संस्थापक हैं मुलायम सिंह यादव और पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव को क्लीन चिट दे दी है। सीबीआई ने इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा भी दाखिल कर दिया है। एनडीटीवी की अगर आप रिपोर्ट देखें तो उसके मुताबिक सीबीआई ने इस एफिडेविट में कहा कि मुलायम सिंह और अखिलेश के खिलाफ मामला दर्ज करने के लिए कोई भी सबूत नहीं मिले हैं।
आपको बता दें कि सीबीआई ने अप्रैल में मुलायम सिंह यादव, अखिलेश और प्रतीक यादव के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति के मामले में सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल करके ये बताया था कि उनके खिलाफ जांच 2013 में बंद कर चुका है। सीबीआई ने यह भी कहा था कि ये प्रारंभिक जांच सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर दर्ज की गई। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को चार सप्ताह में जवाब दाखिल करने को कहा था। सीबीआई ने यह भी कहा है कि इसको लेकर हम जवाब दाखिल करेंगे और कोर्ट को हम बताएँगे कि आगे हम क्या करेंगे। वहीं सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हलफनामे में मुलायम सिंह यादव ने दावा किया था कि सीबीआई की ये जो प्रा, प्राथमिक जांच है उन्हें क्लीन एक तरह से क्लीन चिट दे चुकी है, जबकि जिस रिपोर्ट का मुलायम ने हवाला दिया था सीबीआई उसे पहले ही फर्जी बता करके 2009 में ही एफआईआर दर्ज करा चुकी है। सपा नेता मुलायम सिंह यादव ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल करके कहा है कि उनके खिलाफ जो भी दायर याचिका है वो राजनीति से प्रेरित है। मुलायम सिंह ने यह भी कहा था कि लोकसभा चुनाव होने हैं, इसलिए जानबूझकर उनके खिलाफ ये अर्जी दाखिल की गई है। उन्होंने ये भी कहा कि जो पिटिशनर हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से कई बातें छिपाई हैं। ये भी कहा कि आयकर विभाग ने उनके और उनके परिवार की संपत्ति की जांच की थी, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिला। ऐसे में उनके और उनके परिवार के खिलाफ दायर याचिका को खारिज किया जाना चाहिए। अब आखिरी खबर की ओर चलते हैं। अनिल अंबानी के रिलायंस समूह ने कांग्रेस नेताओं और नेशनल हेराल्ड पर किए गए जो 5000 करोड़ रुपए के मानहानि के मामले को वापस लेने का फैसला किया है। रिलायंस समूह ने मानहानि का ये मामला रफाल लड़ाकू विमान सौदा मामले में बयान देने और एक लेख छापने पर किया था। रिलायंस समूह के वकील ने बताया है रारेश पारिक ने कि हमने बचाव से बचाव को इस बात से अवगत करा दिया है कि हम उनके खिलाफ जो दायर मानहानि के मामले को वापस लेने जा रहे हैं। आपको बता दें, मानहानि के इस मामले की सुनवाई अहमदाबाद के सिविल और सेशन जज जो हैं पीजे टमकुवाला उनकी अदालत में चल रही थी। बहरहाल ये थी हमारे The Wire के बुलेटिन की आज की प्रमुख खबरें। चुनाव के नतीजे, चुनाव से जुड़ी स्टोरीज जानने के लिए आप The Wire की अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू और मराठी वेबसाइट और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रह सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि The Wire bulletin में आज इतना ही।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।